हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है और आज हम बनाएँगे बिना मेहनत के और कम टाइम पे बहुत ही टेस्टी और हेल्दी रेसिपी। तो चलिए फटाफट से इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए यहाँ मैंने लिए है तीन मीडियम साइज़ के छिले हुए आलू, दो प्याज, दो टमाटर, थोड़े से बीन्स और फ्रेश सीजनल मटर और हम लेंगे डेली बासमती चावल। यहाँ मैंने दो कप चावल को पानी से अच्छे से धोकर इसे भिगो दिया है और अब हम सारे सब्जियों को कट कर लेंगे। हमें इसे बारीक नहीं कट करना है और इस तरीके से बड़े टुकड़ों में आलू कट कर लेंगे। और यहाँ मैंने दो प्याज लिया है, प्याज को भी हम बीच में से कट कर लेंगे और इसके इस तरीके से थोड़े मोटे-मोटे स्लाइसेस में कट कर लेंगे, जिससे इस रेसिपी में इस तरीके से प्याज काट के डालेंगे तो इसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। और आप देख सकते हैं यहाँ मैंने बीन्स को भी बड़े-बड़े टुकड़ों में कट कर लिया है और सेम तरीके से हम टमाटर को भी इस तरीके से बड़े-बड़े स्लाइसेस में कट कर लेंगे। हमें इसे बिल्कुल बारीक नहीं कट करना है। और आप देख सकते हैं सब्जियाँ हमारी बिल्कुल अच्छे तरीके से कट के तैयार हो गई हैं। और अब हम रेसिपी बनाने के लिए एक कुकर लेंगे, गैस का फ्लेम ऑन करेंगे और कुकर को अच्छे से गर्म होने देंगे। और आप देख सकते हैं कुकर हमारा बहुत अच्छे तरीके से गर्म हो गया है। और अब हम इसमें दो बड़े चम्मच कुकिंग ऑयल डालेंगे। यहाँ मैंने कुकिंग ऑयल का यूज़ किया है, आप इसकी जगह घी या बटर का भी यूज़ कर सकते हैं। ऑयल को हम अच्छे से गर्म होने देंगे। और अब हम इसमें एक बड़े चम्मच जीरा डालेंगे। जीरा डालकर हम इसे ऑयल में अच्छे से क्रैक होने देंगे। और यहाँ मैंने लिया है तीन लौंग, पाँच से छः काली मिर्च, तीन से चार टुकड़े दालचीनी के, दो फूल चकड़ी के टुकड़े, तीन इलायची, जावित्री। और अब हम इन सभी खड़े गरम मसाले को ऑयल में डालेंगे और गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे, जिससे मसाले जलेंगे नहीं। और इसमें डालेंगे एक तेज पत्ता इस तरीके से तोड़कर। और अब हम सभी मसालों को एक बार चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे या मिला लेंगे। गरम मसाला तेल में अच्छे से क्रैक हो गए हैं और इसका फ्लेवर भी आ गया है। और अब हम इसमें कटे हुए प्याज डालेंगे। प्याज डालकर हम इसे चलाते हुए हाई फ्लेम पे एक से दो मिनट के लिए अच्छी तरीके से भून लेंगे, जिससे प्याज का कलर चेंज हो जाएगा और प्याज का कच्चापन अच्छी तरीके से ख़त्म भी हो जाएगा। और आप देख सकते हैं प्याज को भूनते हुए हाई फ्लेम पे एक मिनट हो गया है और इसका कलर भी बहुत अच्छी तरीके से चेंज हो गया है और प्याज भी हमारे अच्छे से भुन गए हैं। इस टाइम पे हम इसमें बड़े टुकड़ों में कटे हुए आलू डालेंगे। आलू डाल करके हम इसे भी हाई फ्लेम पे ही अच्छे से चलाते हुए आलू को भी खड़ा गरम मसाले और प्याज के साथ अच्छे से भून लेंगे, जिससे आलू में भी इन सभी का फ्लेवर अच्छी तरह आ जाएगा और आलू का कच्चापन भी ख़त्म हो जाएगा। आलू की जगह आप पनीर का भी यूज़ कर सकते हैं।
आलू को भूनते हुए दो मिनट हो गए हैं और इस टाइम पे हम इसमें कटे हुए बीन्स डालेंगे। बीन्स डालना बिल्कुल ही ऑप्शनल है, अगर आपके पास हो तो डालें, नहीं तो आप इसे भी स्किप कर सकते हैं। मेरे पास था तो मैंने इसे डाल दिया, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। और अब हम इसे भी चलाते हुए अच्छे से एक से डेढ़ मिनट के लिए भून लेंगे, जिससे इसका भी कच्चापन ख़त्म हो जाएगा। और अब हम इसमें बारीक कटे हुए टमाटर डालेंगे। टमाटर की जगह आप गाजर का भी यूज़ कर सकते हैं। टमाटर डालकर हम इसे भी हाई फ्लेम पे चलाते हुए अच्छी तरीके से भून लेंगे, जिससे टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाएँगे। और अब हम इसमें एक चम्मच फ्लेवर के लिए अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। आप यहाँ पे चाहे तो दरदरा बारीक कटा हुआ अदरक और लहसुन भी ऐड कर सकते हैं। और अब इन सभी को हम चलाते हुए हाई फ्लेम पे और अच्छे से भून लेंगे, जिससे सारे मसालों का फ्लेवर अच्छे से इन सारे सब्जियों में मिक्स हो जाएगा और रेसिपी हमारा बहुत ही अच्छा और स्वादिष्ट बनेगा। और आप देख सकते हैं यहाँ मैंने सारे सब्जियों को अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लिया है। हम इसे हाई फ्लेम पे ही भुनेंगे, जिससे सब्जियों का क्रंच और फ्लेवर बना रहेगा। और अब हम इसमें स्वाद अनुसार एक चम्मच नमक डालेंगे, आधा चम्मच हल्दी डालेंगे और इसमें एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे। तीखा के लिए हम इसमें एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। तीखा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और अब हम इसमें फ्रेश एक कप मटर डालेंगे। यहाँ मैंने सीजनल मटर का यूज़ किया है, आप चाहे तो इसकी जगह फ्रोज़न मटर का भी यूज़ कर सकते हैं। और अब हम इन सभी मसालों को सब्जियों के साथ चलाते हुए मीडियम फ्लेम पे भून लेंगे, जिससे मसाले तले में जलेंगे नहीं और सब्जियों के साथ अच्छे से मिक्स हो जाएँगे। यहाँ मैंने आलू मसाला मटर बनाने के लिए मसालों का यूज़ किया है। अगर आप मसाले का यूज़ नहीं करना चाहते तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं और आप आलू मटर का पुलाव भी बना सकते हैं। और अब हम इसमें एक चौथाई चम्मच गरम मसाला डालेंगे, दो से तीन बारीक कटा हुआ हरी मिर्च डालेंगे। ये डालना बिल्कुल ही ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है तो आप इसमें डालें, नहीं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और अब हम इन सभी को चलाते हुए अच्छे से सारे सब्जियों के साथ मिक्स कर लेंगे। इस रेसिपी को आप लंच या डिनर कभी भी बना सकते हैं। ये बनाना जितना ज़्यादा आसान है, खाने में उतना ही ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी होता है। सब्जी हमारी अच्छी तरीके से भुन गई है और अब हम इसमें चावल डालेंगे। यहाँ मैंने चावल को आधे घंटे के लिए पानी में सोख कर लिया था। चावल डालकर गैस का फ्लेम हाई कर लेंगे और हाई फ्लेम पे हम मसाले और सब्जियों के साथ चावल को अच्छी तरीके से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। इस रेसिपी को आप जब भी कम टाइम में बहुत ही टेस्टी और बढ़िया खाने का मन हो तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें। घर में बच्चे हो या बड़े, सभी को बहुत पसंद आएगा और ये फटाफट से बन भी जाता है। इसके साथ आपको खाने के लिए और कुछ भी नहीं चाहिए।
चावल को मसालों और आलू के साथ भूनते हुए अच्छे से एक मिनट हो गया है और आप देख सकते हैं मसाले चावल के साथ अच्छे से मिक्स हो गए हैं। और अब हम इसमें चार कप पानी डालेंगे। यहाँ मैंने दो कप चावल लिया था, इसके लिए यहाँ मैंने चार कप पानी का यूज़ किया है। पानी हम नॉर्मल रूम टेम्परेचर का डालेंगे और गैस का फ्लेम हाई कर लेंगे और चावल को पानी में अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे, जिससे हमारा चावल मसाला कुछ भी तले में चिपकेगा नहीं। यहाँ मैंने मसाला मटर पुलाव बनाने के लिए कुकर का यूज़ किया है। आप इसे चाहे तो कढ़ाई में भी बना सकते हैं। और अब हम ढक कर इसे हाई फ्लेम पे एक से दो मिनट के लिए इसमें उबाल आने देंगे। कुकर को ढके हुए एक से डेढ़ मिनट हो गया है और अब हम इसमें चेक कर लेंगे और आप देख सकते हैं पानी में अच्छा सा उबाल आ गया। हम इसे एक बार फिर से चलाते हुए अच्छे से मिला लेंगे, जिससे हमारा सारा इंग्रेडिएंट अच्छी तरह मिक्स हो जाएगा। और अब हम कुकर का ढक्कन लगाएँगे और इसे हाई फ्लेम पे कुकर में एक से दो सीटी या विसिल आने देंगे। हमें इससे ज़्यादा इसमें सीटी नहीं लगाना है, नहीं तो राइस हमारे ओवर कुक हो जाएँगे। और आप देख सकते हैं कुकर में दो विसिल आ गए हैं। गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और अब हम इसे ठंडा होने देंगे। कुकर ठंडा होने के बाद मैं आपको इसे खोल के दिखाती हूँ कि हमारा आलू मटर मसाला पुलाव बिल्कुल परफेक्ट बनके तैयार हो गया है। आप इस तरीके से बिना झंझट के कम मेहनत में और घर के इंग्रेडिएंट से इस रेसिपी को घर पे ज़रूर बना के देखें और इसका स्वाद बिल्कुल बिरयानी की तरह होता है। आप अगर एक बार इसे बनाएँगे तो बार-बार ज़रूर बनाएँगे। आप इस रेसिपी को ज़रूर घर पे ट्राई करें। और ये देखिए पुलाव हमारा बिल्कुल ही खिला-खिला बन के तैयार हुआ है। तो चलिए अब हम इसे गर्मा-गर्म प्लेट में सर्व कर लेते हैं। इसके लिए यहाँ मैंने एक प्लेट लेंगे और अब हम इसके ऊपर आलू मटर मसाला पुलाव डालेंगे। आप इस रेसिपी को घर पे एक बार बना के ज़रूर देखें। इसका फ्लेवर और टेस्ट बिल्कुल बिरयानी की तरह बनता है। आप इस रेसिपी को बनाकर बच्चों के लंच या टिफ़िन में भी बना कर के दे सकते हैं। ये मिनटों में बन के तैयार हो जाता है। और अब हम इसे खीरे और प्याज के साथ सर्व करेंगे। आप इसे चाहे तो रायता के भी साथ सर्व करके खा सकते हैं या आप इसे ऐसे ही खाएं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी और फ्लेवरफुल होता है। आप इस रेसिपी को घर पे एक बार बना के ज़रूर देखें और अपना एक्सपीरियंस और फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। और अगर आपको वीडियो और रेसिपी अच्छी और हेल्पफुल लगी हो तो इस रेसिपी को ज़रूर लाइक और अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव के साथ ज़रूर शेयर करें। मिलती हूँ मैं आप सभी के।